दोस्तो अगर आप भी भारती टीम को T20 वर्ल्ड कप जीता हुआ देखना चाहते हैं तो वीटियो को लैग जरूर कीजेगा दोस्तो आस्ट्रेलिया के खिलाव वर्ल्ड कप में मैच में हार के बाद रो पड़ी भारती महिला खिलारी दे दिया संसरी मचा देने वाला बड़ा बयान ची हां दोस्तो बारत और आस्ट्रिलिया के पीच खेले गए मैच में भारती टीम को हार काट सामना करना पड़ा है जिसके बाद भारती महिला खिलाडियों का बयान सामने आया है इस बीच हर्मन प्रीत को और स्मृती मंधाना से लेकर शेफाली वर्मा दीप्ती शर्मा ने एक ऐसा बयान चारी कर दिया है जिसको सुनकर आपको भी पैरोतले जमीन खिसकने पर मजबूर होना पड़ेगा तो आखिरकार भारती टीम की हार के बाद भारती महिला खिलाडियों ने क्या कुछ कहा है ये तो आपको बताएंगे ही तो जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है भारती टीम अभी भी सेवी फैनल में पहुच सकती है या नहीं अपनी राय हमें नीचे दिया गए कमेंट बॉक्स में जरूर दीजेगा दोस्तो जैसा क्या आपको पता है भारत और आस्ट्रेलिया की बीच वर्ल्ड कप का रोमान चक मैच खेला किया जहां पर इस मैच में भारती टीम को 9 रन से हार का सामना करना पड़ा दरसल इस मैच में भारती टीम ने टॉस हार कर पहले की इंदबासी करते हो आस्ट्रेलिया की टीम को 190 रन आठ विकेट के नुकसान पर रोग दिया जिसके बाद भारती महिला खिलाडियों का बयान सामने आया है जिसमें इसमिदी मंदाना से हम बयान देते हुए कहा कि इस मैच में हमारी भारती महिला की टीम को बुरी तरीके से हार का सामना करना पड़ा है और इस मैच में हमारी हार की असली जिम्मदार हम खुद हैं क्योंकि हम जिस प्रकार से हमारी टीम को जीत मिलनी चाहिए थी और जिस प्रकार से हमारी टीम के खिलाडियों को बहतर प्रदर्शन करना चाहिए था उस तरीके का प्रदर्शन हमारी टीम के खिलाडियों ने बिल्कुल भी नहीं किया इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि आस्ट्रेलिया की टीम काफी जादा बहतरी टीम है ऐसे में उनका हमें हलके में लेना नहीं चाहिए तो महीं आर्बनफरीत का औरने बयान देते हुए कहा है कि भारती माइला टीम इस पार वर्ल्ड कप में जीत की प्रबल दावेदार थी लेकिन जिस परकार से हमारी टीम ने पहले मैच में काफी जादा खराब प्रदर्शन किया इस तरीके से हमारी टीम ने इस मैच में भी जीते हुए मैच को गवा दिया हाला कि इस मैच में हमारी टीम के पास में जीत तरज करने का बहतरीन आप्शन था और हमारी टीम बहतर इस्तिती में भी थी परन्तु कुछ गलतियों के चलते हमारी टीम मैच में पीछे होगे और आस्ट्रेलिया की टीम ने मस्बूत पकड़ बनाते हुए हमें बुरी तरीके से हराने के लिए महत्वपूर्ण भी कर दिया इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि इस मैच में आस्ट्रेलिया की टीम ने शांदार गेंदबाजी और बल्लेबाजी की है और यही कारण है कि हम इस मैच को बुरी तरीके से हार कए तो वहीं शेफाली वर्मा ने बयान देते हुए कहा भारती टीम को इस मैच के अंदर हार का सामना करना पड़ा है और इस मैच में हार के असली जिम्मदार हमारी टीम के सभी खिलारी है क्योंकि ना तो हमने बहतरीन तरीके से अनुशासन के साथ गेंदबाजी की और ना ही बहतरीन तरीके से बल्लेबाजी की हाला कि गेंदबाजों ने अपनी तरफ से पूरा योगतान दिया और बल्ले पासों ने भी पूरी कोशिश की परंतो जिस प्रकार से विरोधी टीम ने हमारे उपर दवाब कायम किया और हमें दवाब में डाला उसी के चलते हमारी टीम दिक्कत में आके इसके अलावा उन्होंने आके बयान देते हुए कहा है कि इस मैच में मुझे खुद बहतर प्रदर्शन करना चाहिए था ऐसे में हम मेरा प्रदर्शन बहतर ना कर पाना भारते टीम के लिए काफी नुकसान दाएक थाबित हुआ है तो वहीं दीबती शर्मा ने बयान देते हुए कहा कि भारत को इस मैच के अंदर काफी जादा बुरी तरीके से हार का सामधा करना पड़ा है जिस प्रकार से हमारी टीम की तरफ से सभी खिलाडियों ने खराब प्रदर्शन किया है वो बास तब में मुझे भी निराश कर रहा है हाला की हमारी टीम इस बार वर्ल्ड कप में जीत दर्च कर सकती थी लेकिन हमने इस वर्ल्ड कप में उम्मीद के मताबिक बिल्कोल भी बहतर प्रदर्शन नहीं किया ऐसे में अब हमारी टीम वर्ल्ड कप के लगभग बाहर हो चुकी है और अब हमारी टीम को पूरा का पूरा पाकिस्तान पर फोकस करना होगा अगर पाकिस्तान की टीम जीच जाती है तो हम आगे आसानी से पहुच जाएंगे परंतू मुझे नहीं लगता कि इस बार हमारी टीम आगे जाप आई कि हमारी टीम को असली हमारी गलती के कारण करारी हारका सामना करना पड़ा है तो दोस्तो अब आपको क्या लगता है इस मैच में भाष्टी टीम की हारक की असली जिम्मदार कौन रही है अपनी राय हमें नीचे दियेगे, कमेंट बॉक्स में जरूर दीजेगा और ऐसी ही शांदार खबरों के आमारे चैनलों को जरूर सब्सक्राइब करें धन्यवाद तीमों के बीच खेले गए रॉंग्टे खड़े कर देने वाले मुकाबले की पूरी हाइलाइट तो हम आपको इस वीडियो में जरूर दिखाएंगे लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है भारतिय महिला टीम इस बार टी-20 वर्ल्ड कप के ट्रॉफी अपने नाम कर पाएगी या नहीं नीचे कॉमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तो विमेंस टी-20 वर्ल्ड कप का सबसे रुमान शक मुकाबला इंडिया और आस्ट्रेलिया के बीच शार जहां क्रिकेट स्टेडियम में शुरूर हुआ ये मुकाबला दौनों टीमों के लिए बेहद महत वपून है खास दोर पर भारती टीम के लिए मुकाबला जीतना बेहद जरूरी है क्योंकि ये मुकाबला जीतने से टीम इंडिया का फाइनल में पहुँचने का रास्ता साफ हो सकता है सिक्का उचाला गया तो एक बर फिर आस्ट्रेलिया के पक्ष में गिरा और आस्ट्रेलिया की कप्तान ने टॉस जीत कर पहले बले बाजी करने का फैसला किया और भारती टीम को गेन बाजी करने के लिए आमंत्रित किया आस्ट्रेलिया की तरफ से ओपनिंग की शुरुआत करने के लिए पर ग्रेस हैरिस के साथ बैथ मौनी आ चुकी थी इन दौनों खिलाडियों के कंधों पर टीम को बहतरी ने शुरुआ दिलाने की पूरी जिम्मिदारी थी भारत की तरफ से पहले ओवर लेकर आई रेनुका ठाकुर लेकिन इनका स्वागत ग्रेस हैरिस ने दूसरी गेन पर शांदार चौक का लगा कर किया और टीम के साथ साथ अपना खाता खुला मगर उसके बाद रेनुका ने शांदार गेन बाजी की पहले ओवर में ऑस्ट्रेलिया केवल साथ रन बना पाई केवल विकिट की तलाश में भारत की तरफ से दूसरा ओवर लेकर आई श्रियंका प भारत की तरफ से तीसरा ओवर लेकर आई एक बर फिर विकिट की तलाश में रेनुका ठागुर लेकिन ओवर की दूसरी ही गेन पर रेनुका ने एक्स्ट्रा पांच रन दे दिया जिसके कारण ऑस्ट्रेलिया का स्कोर तेजी से आगे बढ़ने लगा लेकिन फिर रेनुका अगली गेंद पर ही लबी डबली उनका होकर पवेलियन लोट गई और बैक टू बैक भारतिये टीम को दूसरी सफलता मिल गई आस्ट्रेलिया की टीम पूरी तरह से मैच में पीछे चली गई लेकिन ड्रेस हैरेस अभी भी मैदान पर टिकी होई थी उनका साथ देने के लि लिए पूजा वसरिगर को थमाया और पूजा ने भी शांदार गेंद बाजी की केवल छे रन दिये चार ओवर में ऑस्ट्रेलिया का स्कोर 24 रनों तक दो विकेट पर पहुँच पाया भारतिये महिला टीम मैच में हारी नजर आ रही थी लेकिन ऑस्ट्रेलिया महिलाई खि लाडी मैदान पर तरस रही थी इस ओवर में रेनुका ने केवल छे रन दिया और इसी के साथ आस्ट्रेलिया की टीम पांच ओवर में केवल तीस रन दो विकेट पर बना पाई भारतिये महिला गेंद बासों को लगातार विकेट की तलाश थी पावर प्ले का अंतिम ओवर 37 रन दो विकेट के नुकसान पर बना लिये थे लेकिन अब भारतिये टीम को विकेट की तलाश थी एक बार फिर हर्मन प्रीत कौर ने बाॉलिंग स्पेल में बदलाव किया और साथ ओवर फैकने के लिए गेंद अरुन्धती रेड़ी को धमाई अरुन्धती ने शांदार गेंद बाजी का नसारा दिखाया आस्टेलिये बलेबाजों को खुब परिशान किया और आस्टेलिया की टीम ने इस ओवर में केवल पांच रन बना पाए साथ ओवर में बड़ी मुश्किल से आस्ट्रेलिया का स्कोर 42 रनों तक पहुँच पाया जिस तरह से आस्ट्रेलिया की टीम का स्कोर आगे बढ़ रहा था वो देखकर तो यही लग रहा था कि भारतिय महिला टीम के सामने 120-130 रनों का लक्ष आस्ट्रेलिया की टीम खड़ा कर सकती है लेकिन दोस्तों अब आपको क्या लगता है भारतिय महिला टीम इस बार T20 वर्ल्ड कप की ट्रॉफिय अपने नाम कर पाएगी है अंतिम गेंदे तक ये बता पाना नामुम्किन था कि कौन सी टीम बाजी मारेगी जहां बांगलादेश के 247 रनों के जवाब में भारत के विधवन सक बल्ले बाजों कप्तान सूर्या से लेका रभीशेक शर्मा और रिंकु सिंग का तूफान देखने को मिला तो ऐसे में आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे भारत और बांगलादेश के अंतिम टीट्वेंटी का रॉंग्टे खड़े कर देने वाला पूरा हाइलाइट भी दिखाएंगे लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है रॉईच शर्मा और सूरे कुमार यादव में कौन है सबसे बहतर कप्तान नीचे कॉमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तों भारतिये टीम पहला टी-20 मुकाबला गॉालियर के मैदान पर एधिहाजिक जीत दर्ज करने के बाद दूसरा टी-20 मैच अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली में 86 रनों से विज़य हासिल की और अब दौनों टीमें है हैदरबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में जा पहुँची यहां सीरीस का तीसरा और अंतिम मुकाबला शुरूवा बांगलादेश की कप्तान नजमुल हुसैन शंतो ने टॉस जीत कर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला चुना और यहां जब बल्लेबाज बांगलादेश की टीम बल्लेबाजी करने के लिए उतरी तो हमेशा की तरह उनके लिए पारी की शुरुआत लिटंदास के साथ परवेश हुसेन इमान की खतरनाग जोड़ी मैदान में आई लेकिन भारत की खतरनाग गेनबाजी के आगे बांगलादेश की कोई भी जोड़ी मैदान पर टिक नहीं सकी टॉप ओर्डर से लेकर मिडल ओर्डर सभी खिलाडी मैयं की आदव और अर्शिदीब की घातक गेनबाजी के आगे घुटने टेक बैटेश की पूरी टीम भारत के सामने 20 ओफर में 210 रन बना कर रॉल आउट हो गई अब दोस्तों बारीती भारतिय बर लिबाजों की इस मैदान पर कुछ चमतकार कर दिखाने की दोस्तों टीम इंडिया को विस फोटक शुरुआद दिलाने के लिए संजू सैमसं के साथ खतरनाक अभी शेक शर्मा की तूफानी जोड़ी मैदान में उतरी थी ऐसा लगा था कि ये दोनों खिलाडी टीम इंडिया को ताबर तोर शुरुआद दिलाएंगे लेकिन संजू इस मुकाबले में एक बार फिर जल्दबाजी कर बैटे वो गेंदबाज के बिचाय जाल में फस गया और फील्डर को अपना असा कैच दे कर इस खिलाडी को पव अब दोस्तों संजू का विकेट गिर जाने के बाद भारती टीम काफी ज्यादा दबाव में आ चुकी थी अब संजू जब आउट हुए तो बांगलादेश के लिए उतरे खुद कप्तान सूरिया जहां सूरिया और अभिशेक पर हर किसी के निगाहें थी कि दौनों बल्ल रहा था छे ओवर में टीम इंडिया ने 68 रन बनाए तो देखते ही देखते आट ओवर में भारतिये पारी 90 रनों के पार खड़ी थी इन दौनों खिलाडियों के बीच 100 रनों से अधिक की मजबूत पार्टनर्शिप हो चुकी थी दौनों तरफ से दौनों खिलाडी केवल चौके और चकों से ही बात कर रहे थे इस बीच कप्तान सूर्या ने अपना तूफानी अर्दश तक केवल 30 गेन में ठोक दिया जो टीम इंडिया की जीत के लिए बेहत महत